तो दोस्तों, सवाल जवाब की इस एक और सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम आप ही में से कुछ एक व्यूअर्स के सवाल लेने वाले हैं, जो कि चार पाँच सवाल हैं, क्योंकि इन सभी सवालों का टॉपिक एक ही है और वो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि भारतीय संविधान। और मुझे ऐसा लगा कि ये जो सवाल हैं कहीं ना कहीं आपको एग्जाम्स में, जीके में, हर जगह काम आएँगे, तो इन्हें एक साथ ही कवर कर दिया जाए। तो पहला सवाल ये है कि क्या भारतीय संविधान को चेंज किया जा सकता है या फिर उसको दोबारा लिखा जा सकता है? इंग्लिश में can Indian constitution be changed और री रिटन। तो देखिए, अगर आप कह रहे हैं कि इसको दोबारा से फिर से री रिटन करना है तो मेनली इसका मूल ढांचा तो आप नहीं बदल सकते। उसका कारण ये है कि आप क्या ही नया लिख लोगे। जो मूल ढांचा है उसमें आपके मौलिक अधिकार हैं, उसमें आपके मौलिक कर्तव्य हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, ये सारी चीज़ें हैं। और ये सारी चीज़ें तो आप नए संविधान में भी डालोगे, तो मूल ढांचा तो आप कभी बदल नहीं सकते, तो रीराइट नहीं कर सकते। हाँ, अगर आप बात करते हो चेंज करने की, तो चेंज से हमें सीधा संशोधन वर्ड हमारे दिमाग में आता है, यानी कि अमेंडमेंट। अमेंडमेंट किया जा सकता है, लेकिन वो अमेंडमेंट भी आप मूल ढांचे में नहीं कर सकते। देखिए, 1973 के केशवानंद भारती केस के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूं। वहां सुप्रीम कोर्ट ने यह बात स्पष्ट की थी कि संविधान का मूल ढांचा क्या है, और यह भी कहा था कि इसमें छेड़छाड़ करने की, यानी कि इसमें संशोधन करने की इजाजत किसी भी सरकार को नहीं है, ना सेंटर को है ना स्टेट को है। तो चेंज के मामले में भी कुछ एक अमेंडमेंट्स किए जा सकते हैं, कुछ एक संशोधन किए जा सकते हैं, लेकिन मूल ढांचे में कभी संशोधन नहीं हो सकता है और री रिटर्न भी इसको नहीं किया जा सकता है। ठीक है, इसके बाद दूसरा सवाल आता है कि जो हमारा भारतीय संविधान है ये कब अपना लिया गया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। काफ़ी सारे बच्चे इसमें गलती ये कर देते हैं, सीधे सीधे 26 जनवरी 1950 लिख देते हैं, लेकिन तब ये संविधान लागू हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। जितने भी मेंबर्स थे किसके, संविधान सभा के, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था, अडॉप्ट कर लिया था कि हाँ ये संविधान सही है और इसको हम लागू कर सकते हैं। तो अपनाने की और लागू करने की दोनों की डेट्स अलग-अलग हैं, दोनों का मतलब अलग-अलग है। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास बड़ा इंपॉर्टेंट डेट है, आपको याद रखना है। इसके बाद तीसरा सवाल है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को कहाँ ड्राफ्ट किया गया था, मतलब भारतीय संविधान का जो मसौदा है वो कहाँ तैयार किया गया था। तो देखो, इससे जुड़ी हुई कई सारी बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो जान लो कि संविधान सभा ने यह मसौदा तैयार किया था। अगर आपसे कोई पूछे कि भारतीय संविधान का मसौदा किसने तैयार किया था, तो पूरी सभा ने ही तैयार किया था। ठीक है, सबकी सहमति से हुआ था। पहली बार ये लोग कब मिले थे? 9 दिसंबर 1946 को। ये तारीख आपने पढ़ी होगी कि पहली बैठक जो संविधान सभा की मानी जाती है वो 9 दिसंबर 1946 की मानी जाती है। कहाँ मिले थे ये लोग, कहाँ ये बैठक हुई थी? कॉन्स्टिट्यूशन हॉल के अंदर, जो आज की तारीख में हमारी जो इंडियन पार्लियामेंट है, इंडियन संसद है, उसका सेंट्रल हॉल भी है। ठीक है, इस बात को आपको याद रखना है कि ये मीटिंग कहाँ हुई थी? कॉन्स्टिट्यूशन हॉल के अंदर हुई थी और 299 सदस्य उस समय मौजूद थे 9 दिसंबर 1946 को।
अच्छा, इसका जो पहला मसौदा है वो किसने तैयार किया था? बी एन राव ने तैयार किया था। हालाँकि सबकी सहमति से हुआ था, लेकिन ये नाम आपको याद रखना है कि बी एन राव ने इसे प्रिपेयर किया था और पब्लिश किया था। कब पब्लिश किया था? जनवरी 1948 के अंदर। अब ध्यान से समझना कि जनवरी 1948 में पहला मसौदा आया, उसके बाद इसको रिवाइज किया गया, मतलब इसका संशोधन किया गया कि ये ठीक है कि नहीं। तो संशोधन करने के बाद प्रारूप समिति ने 21 फरवरी 1948 को जो संविधान सभा के अध्यक्ष है उनके सामने इस मसौदे को फिर से पेश किया। पहले बी एन राव का मसौदा आया, उसके बाद इसको संशोधित किया गया या फिर ये समझ लो इसको रिवाइज किया गया, फिर 21 फरवरी 1948 को प्रारूप समिति ने इसको फिर से पेश किया। अच्छा, प्रारूप समिति के हेड कौन थे? डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर, यानी कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी थे। अच्छा, ये जो संशोधित मसौदा था इसके अंदर कुल 315 अनुच्छेद थे, यानी कि 315 आर्टिकल थे और 8 अनुसूचियां थी। ठीक है, इस बात को भी आपको याद रखना है। लेकिन जब मूल संविधान बना था तब उसमें कितने अनुच्छेद थे, कितने आर्टिकल थे? तीन सौ पचानवे। इसके अलावा प्रेम बिहारी नारायण रायजादा थे जिन्होंने इसको हस्तलिखित किया था, मतलब इनको हैंड रिटन किया था। कौन से फॉन्ट के अंदर किया था? इटैलिक फॉन्ट के अंदर, या फिर इटैलिक स्टाइल कह सकते हो। फॉन्ट तो कंप्यूटर में यूज़ होता है, तो इटैलिक स्टाइल आप कह सकते हो, ये आपको दिख रहा होगा। इस स्टाइल में इन्होंने अपने हाथों से इसे लिखा। इसके बाद अगला सवाल है कि जो भारतीय संविधान है वो रिजिड और flexible एक साथ क्यों है? मतलब ये कठोर भी है और ये लचीला भी है, ऐसी प्रकृति क्यों रखी गई है संविधान की? तो देखो, इसका एक सीधा सा जवाब दिया जा सकता है कि हमारे संविधान में दो तरीके के प्रावधान हैं, दो तरीके के प्रोविजंस हैं। एक है कठोर प्रावधान यानी कि rigid प्रोविजंस और एक है लचीले प्रावधान यानी कि flexible प्रोविजंस। ये जो कठोर प्रावधान है वो मूल ढांचे के लिए हैं, जैसे कि मौलिक अधिकार। अब मौलिक अधिकार हर एक इंसान को मिले हुए हैं हमारे देश के अंदर, आपको पता है। तो अगर किसी से मौलिक अधिकार छीनना है तो मौलिक अधिकार हटाने के लिए एक पूरा का पूरा प्रोसेस लगाना पड़ेगा जो कि बहुत हार्ड है। मतलब ऐसा अगर आपको संशोधन करना है जिसके अंदर मौलिक अधिकार छीनना हो तो वो संशोधन करना आसान नहीं है, किसी भी सरकार के लिए आसान नहीं है। तो इससे होगा क्या? इससे हमारे और आपके मौलिक अधिकार सरकार आसानी से नहीं छीन सकती है। तो हमारे मौलिक अधिकारों की और मूल ढांचे की सुरक्षा के लिए ये कठोर प्रावधान रखे गए हैं। इसके अलावा जो flexible प्रावधान है वो इसलिए रखे गए हैं ताकि छोटे मोटे संशोधन किए जा सकें जो मूल ढांचे से अलग हों और जो सोसाइटी के लिए ज़रूरी हों, ऐसे अमेंडमेंट्स, ऐसे संशोधन किए जा सके। तो उसके लिए आसान प्रोसेस रखी गई है, तो उससे आप लचीले प्रावधान कह सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा कि हमारा संविधान रिजिड और flexible यानी कि कठोर और लचीला साथ साथ क्यों बनाया गया है। इसके अलावा एक आखिरी सवाल पूछा गया है कि भारतीय संविधान में अमेंडमेंट कौन करता है, मतलब किसे अधिकार है संशोधन करने का। तो देखो, हमारे संविधान में एक आर्टिकल है, एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ।
उसके तहत सिर्फ भारतीय पार्लियामेंट यानी कि भारतीय संसद को यह अधिकार है कि वो किसी भी तरीके का अमेंडमेंट यानी कि संशोधन कर सकते हैं, और उसके लिए भी बहुमत होना चाहिए। जो पार्टी जीती हुई है उसका भी, इसके अलावा जो अपोजिशन बैठा है उसका भी, मतलब टोटल मिलाकर के जो जीते हुए मेंबर हैं उनमें एक बहुमत होना चाहिए, तब जाके एक संशोधन हो सकता है। तो पार्लियामेंट करती है संशोधन। तो मुझे उम्मीद है कि संविधान से जुड़े हुए आपके सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा, और इसके अलावा भी अगर आपके मन में सवाल आते हैं तो प्लीज़ पूछते रहिए, और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो के अंदर।